दोस्तों नमस्कार E and I Guru channel में मैं संदीप चौहान आपका फिर से स्वागत करता हूँ। दोस्तों आज के वीडियो में हम इलेक्ट्रिकल वायरिंग के बारे में बात करेंगे। दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि छत में पाइपिंग कैसे करी जाती है। जैसा कि हमारे घर में जब आरसीसी का काम होता है तो आरसीसी के साथ साथ हमें इलेक्ट्रिकल के पाइप भी डालने होते हैं ताकि हम इलेक्ट्रिकल वायरिंग को आसानी से कर सकें। तो दोस्तों इलेक्ट्रिकल के पाइप को समझाने के लिए मैंने यहाँ पर एक ड्राइंग ली है। इस ड्राइंग के अंदर टोटल चार कमरे हैं और एक किचन है और एक बाथरूम दिया हुआ है। अब दोस्तों इसके अंदर यदि आपको पाइपिंग करनी है तो कैसे करेंगे वो हम देख लेते हैं। दोस्तों जब भी हम पाइपिंग करते हैं तो हमें सबसे पहले मेन एमसीबी बॉक्स कहाँ पर लगाना है उसका डिसाइड करना होता है। तो जैसा कि यहाँ पर मैंने मेन एमसीबी बॉक्स इस किचन के साइड में लिया है। अब हमें इन किचन के अंदर और रूम के अंदर फ़ैन के बॉक्स लगाने हैं। सबसे पहले हम किचन के अंदर फ़ैन का बॉक्स लगा लेंगे। जैसा कि आप देख सकते हैं हमने इस किचन के अंदर और बिल्कुल सेंटर में फ़ैन का बॉक्स लगाया है। दोस्तों फ़ैन का बॉक्स जो लगेगा वह बिल्कुल हमारे रूम के या फिर किचन के सेंटर में लगेगा। फ़ैन का बॉक्स जो होता है वह साइज़ में थोड़ा सा बड़ा होता है क्योंकि इसके अंदर हमारे सारे पाइप आकर जुड़ते हैं और इसी में से वायर भी इधर उधर जाते हैं। अब इसी तरीके से हम चारों रूम के अंदर भी फ़ैन का बॉक्स लगा लेंगे। हमने बाथरूम के अंदर फ़ैन का बॉक्स नहीं लगाया है क्योंकि बाथरूम के अंदर फ़ैन की ज़रूरत नहीं होती है, इसलिए हमने इसके अंदर फ़ैन का बॉक्स नहीं लगाया है। यदि आपके रिक्वायरमेंट है तो आप फ़ैन का बॉक्स बाथरूम के अंदर भी लगा सकते हैं। अब हम लाइट लगाने के लिए इस ड्राइंग के अंदर लाइटिंग पॉइंट भी ड्रॉ कर लेते हैं। जैसा कि हमें किचन के अंदर लाइट की ज़रूरत है तो हम यहाँ पर चार लाइट के पॉइंट को ड्रॉ कर लेंगे। जैसा कि यहाँ पर मैंने क्रॉस बनाकर लाइट के पॉइंट को ड्रॉ कर लिया है, इसी तरीके से हम चारों रूम के अंदर भी लाइट के पॉइंट को ड्रॉ कर लेंगे। ये जो लाइट के पॉइंट हमने ड्रॉ किए हैं यह कंसील्ड लाइट के पॉइंट है, यानी डाउन लाइट जो लगती है उसके लिए यह पॉइंट हमने ड्रॉ किए हैं। इस तरीके से जो दीवार पे स्विच बोर्ड आएगा या फिर दीवार पे जो लाइट आएगी उसके लिए हम अलग से पाइपिंग करेंगे। तो हमने बाथरूम के अंदर भी दो लाइटिंग के पॉइंट दिए हैं, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। हम इस लाइटिंग के पॉइंट को पंखे के बॉक्स से कनेक्ट कर देंगे। पंखे के बॉक्स से हम एक पाइप लेके जाएंगे और लाइटिंग के पॉइंट तक ले जाकर उसको छोड़ देंगे। तो इस तरीके से मैंने यहाँ पर ड्रॉ कर दिया है। जो मैं ड्रॉ कर रहा हूँ दोस्तों यह पाइप है। इस तरीके से आपको पंखे के पॉइंट से पाइप को ले जाना है और वह पाइप आपको लाइटिंग पॉइंट तक ले जाकर छोड़ देनी है। अब इसी तरीके से हम कमरे वाले बॉक्स को हम किचन वाले फैन बॉक्स से कनेक्ट कर लेंगे। फैन वाले बॉक्स से कनेक्ट करने के लिए हमें इस तरीके से पाइप की लेइंग करनी होगी और फिर इस फैन वाले बॉक्स से हम इस तरीके से चार वापस पाइप लेके जाएंगे और चारों लाइटों को कनेक्ट कर लेंगे। जैसा कि आप देख सकते हैं हमने इसे कनेक्ट कर लिया है। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर हमने जो किचन वाली लाइट है और रूम वाली लाइट है दोनों को एक पाइप के द्वारा कनेक्ट कर लिया है। अब हमने ऐसा इसलिए किया है क्योंकि कभी-कभी जब मिस्त्री काम करता है तो वह हमारे इस पाइप को या फिर इस पाइप को चोक कर देता है। यदि हमारी ये पाइप कहीं से डैमेज हो जाए या मुड़ जाए या चोक हो जाए तो हमें केबल ले जाने में या वायर ले जाने में दिक्कत आएगी। तो इसीलिए हमने यहाँ पर एक और पाइप डाला है ताकि हमें वायर को डालने में दिक्कत ना आए। अब इसी तरीके से हम रूम नंबर दो के अंदर भी रूम नंबर एक से पाइप को लेकर जाएंगे और चारों लाइटों को इस तरीके से कनेक्ट कर लेंगे। अब दोस्तों हमें गैलरी के अंदर भी लाइटें लगानी है तो यहाँ पर हमने लाइट के लिए इस तरीके से क्रॉस का निशान लगा दिया है।
अब हमें गैलरी वाली लाइट के लिए भी पाइपिंग करनी है। तो इसकी पाइपिंग करने के लिए हम रूम नंबर दो में जो फ़ैन वाला बॉक्स है, वहाँ से एक पाइप लेके जाएँगे और यह गैलरी वाली लाइट को ले जाकर कनेक्ट कर देंगे। अब इसी तरीके से हम एक लाइट से दूसरी लाइट को और दूसरी लाइट से तीसरी लाइट को इस पाइप के द्वारा कनेक्ट कर लेंगे। जैसा कि आप देख सकते हैं, हमने पाइप के द्वारा गैलरी की लाइट को कनेक्ट कर लिया है। अब दोस्तों, इसी तरीके से हमें रूम नंबर तीन, रूम नंबर चार और बाथरूम की वायरिंग भी करनी है। और इनकी वायरिंग करने के लिए भी हम यहाँ पर जो रूम नंबर दो से पाइप लेकर गए हैं लाइट के ऊपर, उसी से एक और पाइप रूम नंबर तीन के अंदर लेकर जाएँगे। और फिर इस फैन बॉक्स से हम चार पॉइंट निकालेंगे और उन चारों पॉइंट को इन लाइट से कनेक्ट कर लेंगे। अब हमें एक और इम्पोर्टेंट काम करना है, जैसा कि मैंने आपको स्टार्टिंग बताया था कि हमें एक और पैरेलल पाथ ले जाना होगा। तो यहाँ पर जैसा हमने किचन और रूम नंबर एक के अंदर लाइट से लाइट एक पाइप डाला है, उसी तरीके से हमें सारे रूम के अंदर भी पाइप को डालना होगा। तो हम रूम नंबर वन और रूम नंबर टू के अंदर भी एक और पाइप डाल लेते हैं। इसी तरीके से हम रूम नंबर टू और थ्री में भी एक और पाइप डाल लेंगे और रूम नंबर चार और बाथरूम के अंदर भी एक और पाइप डालकर कनेक्ट कर लेंगे। दोस्तों, जैसा कि मैंने बताया था कि पाइप हम इसलिए डालते हैं ताकि यदि हमारा कोई पाइप इनमें से चोक हो जाए तो हम वायर को इधर से उधर किसी भी पाइप के द्वारा ले जा सकते हैं। यदि हमारे पास ऑप्शन नहीं रहेगा तो हमें फिर से पाइप डालना पड़ सकता है या फिर खोदना पड़ सकता है। तो इस चीज़ से बचने के लिए हम जितने ज़्यादा पाइप हो सकते हैं उतने ज़्यादा हम पहले से ही डालकर रखते हैं। इसके बाद हमें हमारे स्विच बोर्ड के लिए और दीवार पर जो लाइटिंग करते हैं उसके लिए भी पाइप डालना होता है। तो दोस्तों, यहाँ पर हमने जो फ़ैन वाला बॉक्स लिया है वहीं से हम और पाइप निकाल लेंगे और उन पाइप को इन दीवार पर लेकर जाएँगे। तो दोस्तों, इसके लिए मैंने यहाँ चारों दीवारों पर एक एक पाइप और लेकर गया हूँ। इसी तरीके से हम जितने भी रूम हैं, जितने भी किचन और बाथरूम हैं, सभी के अंदर इस तरीके से पाइप डाल लेंगे। चारों तरफ पाइप हमने इसलिए डाल लिए हैं ताकि हमें यदि किसी भी दीवार पर लाइटिंग स्विच की या लाइट की रिक्वायरमेंट है तो भी हम कहीं पर भी वायर को ले जा सकते हैं और लाइट को लगा सकते हैं। यदि हम ऐसा नहीं करेंगे तो हमें जिस पॉइंट पर पाइप डला होगा उसी पॉइंट पर लाइट ले पाएँगे और हर जगह लाइट नहीं ले पाएँगे। तो इसके लिए हम चारों तरफ पाइप डाल लेते हैं। अब हमने यहाँ पर चारों रूम, किचन और बाथरूम के अंदर पाइपिंग कर ली है। पाइपिंग करने के बाद हमें एक और इम्पोर्टेंट काम करना होता है। हमें इन रूम को, किचन और बाथरूम को सभी को स्विच बोर्ड से कनेक्ट करना होता है। स्विच बोर्ड से कनेक्ट करने के लिए हम यहाँ पर टोटल पाँच सर्किट बनाएँगे और उन पाँचों सर्किट के जो पाइप है वह यहाँ पर स्विच बोर्ड पर आकर कनेक्ट होंगे। अब सबसे पहले हमने बाथरूम का एक सर्किट बनाया है, तो बाथरूम के यहाँ ऊपर से एक पाइप होता हुआ आएगा और यह स्विच बोर्ड में आकर लग जाएगा। उसी तरीके से हमने रूम नंबर चार और रूम नंबर तीन के लिए भी एक सर्किट डिसाइड किया है, तो उस सर्किट का भी एक पाइप आएगा और वह हमारे मेन स्विच बोर्ड पर आकर कनेक्ट हो जाएगा। उसी तरीके से रूम नंबर दो और रूम नंबर वन के लिए भी हम एक सर्किट मानेंगे और वहाँ से एक पाइप उठाएँगे और उस पाइप को इस मेन स्विच बोर्ड पर लाकर कनेक्ट कर लेंगे। इसी तरीके से किचन के लिए भी हमने एक सर्किट माना है और किचन का सर्किट के लिए भी हम ये जो फैन बॉक्स दिख रहा है यहाँ से एक पाइप लेंगे और इस स्विच बोर्ड पर लाकर कनेक्ट कर देंगे। उसी तरीके से हमने जो गैलरी की लाइटिंग ली है उस लाइटिंग के लिए भी हम एक पाइप लेंगे और उस पाइप को लाकर इस मेन स्विच बोर्ड पर कनेक्ट कर देंगे।
दोस्तों, यहाँ पर हमने टोटल पाँच सर्किट इसलिए लिए हैं ताकि हमारे किसी एक सर्किट के अंदर दिक्कत आए तो उसका इफेक्ट दूसरे सर्किट पर नहीं पड़े, इसीलिए हमने पाँच सर्किट ले लिए हैं ताकि यदि बाथरूम में कोई दिक्कत आएगी तो उसका इफेक्ट इन चारों सर्किट पर नहीं पड़ेगा। उसी तरीके से किसी अन्य पर दिक्कत आती है तो उसका इफेक्ट अदर रूम पर नहीं पड़ेगा, इसीलिए हमने टोटल पाँच सर्किट यहाँ पर ले लिए हैं। तो दोस्तों, इस वीडियो के माध्यम से आप समझ गए होंगे कि छत में जो पाइप डाला जाता है वह किस तरीके से डाला जाता है और पाइप डालते वक्त आपको किन किन चीज़ों का ध्यान रखना है। तो दोस्तों, इस वीडियो के माध्यम से आपको काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेशन मिल गई होगी। तो फ्रेंड्स, यह वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। तो दोस्तों, thank you so much for watching my video. Thank you, thank you.